आपने मौका दिया है आप से बात करने का एक मुझे अच्छा लगा कि हम 24 सो घंटे राजनीती की बातों नहीं उल्जे रहते हैं तो आपने हलकी फुलकी बाते और अब पोलिटिकल बाते करने के लिए इच्छा जताई हैं मैं नहीं जानता हूँ दर्शकों को गेतनी रोची होगी लेकिन जरूर मैं खुलकर के बाते बताना पसंद करूंगा बहुत बहुत लोग बहुत कुछ जानना चाहेंगे आपके बारे में क्योंकि आपके परसनल मतलब जो लाइफ होती है कि जैसे कि मैं आपको बताओं मेरे मेरा ड्राइवर है उसकी बेटी उसने एक मैं उस सदान मंतरी आम खाते हैं यह उसका क्वेश्चिन है कि आम खाते हैं और अगर खाते हैं तो क्या काटके खाते हैं या ऐसे गुटली के साथ खाते हैं मैं वाश बिजन के ओपर खड़े होके गुटली के साथ आम खाना उसका बादा की कुछ और होते हैं तो मैं जाना चाहू तो ऐसे तो कोई आम वाम खरीदना वरीदना तो हमारे लिए कोई उस पकार की को लगजरी हमारे फैमिल्य थी नहीं लेकिन कभी खेतों में चले जाते थे तो हमारा देश का जो किसान है बड़ा उदार रहता है कोई खेत में आगड़ के खाता है तो कभी रोकता नहीं है हमारे के बाद पकाया हुआ नहीं नेचरल कोर्स में पका हुआ और पूरा का पूरा अजब तब तो ही हाइजनिक की कोई समझ भी नहीं थी कि धोना चाहिए डिकना करना कुछ नहीं समझते थे ऐसा ही अपना कर लेते थे लेकिन बाद में जीसे जे बड़े तो कई आपने कभी सोचा था कि आप प्रधान मंतरी बनेंगे कभी आपने सोचा था और सोचा भी था तो कौन से साल में कौन सी उमर में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूंगा कभी ऐसा विशाद नहीं है और सामाने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है शायद जो बन जाते हूं सब के जीवन में ऐसा होगा मैं नहीं मानता हूं कि हैने कोई एक दिम फैमिली ही उसी प्रकार से बैग्राउंड बाली हो और किसी के मन में इच्छा जगती हो तो बहुत स्वाभा विखे मेरा जो फैमिली बेग्राउंड है उसमें तो आगर मुझे कहीं अच्छी सी नोकरी की भी मिल गई होती है तो शायद मेरी मां अडोस-पडोस के लोगों को गुड़ खिला देती है कि चलो बेटे को वहां नोकरी में गई है कि उससे जादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा गा नैचुरली रहा है इसमें वैसे मुझे मेरी दृष्टी मेरे बैक्ति के जीवन के दृष्टी से अननेचरल लग रहा है क्योंकि मेरा बैक्राउंड मेरी दुनिया आज की जो राजनीती का तौर करिगा उसमें यह सब बैठता ही नहीं जी मुझे भी आस्रे हो रहा है कि द दोल्जर या आर्मी में जाना चाहते थे ऐसा कुछ पी यह आपके बाद सही है बच्पन में मेरा इक स्वभाव था किताबे पढ़ना लैबरेज चला जाता था तो बड़े-बड़े लोगों के जीवन पढ़ना यह शौक रहता था कभी फोज वाले उनिफॉम में निकलते तो मुझे बड़ा देखता था कभी बच्चे की तरह खड़े हो करके सैलूर कर देता था मन करता था इतने में 1962 का वार हो गया तो हमारी हां से दूर एक महसान स्टेशन है मेरे गाउं से तो वहां स्टेशन पर सब लोग जो फोज के लोग ट्रेनों में जाते थे उनका पड तो मन पर हो गया यह देश के लिए जीने मरने वाला रास्ता है तो कभी उस दिशा में सोचता था इतने में एक बार मैंने कहीं पड़ा कि गुजरात में कोई सैनिक स्कूल है उसमें आप दाखिल हो सकते हैं तो हमने अपनारे उस समय साथ एक रुपया दू रुपिय से उस स्कूल के प्रिंसिपाल मिश्टर रास हुए हरी मनियार करकर रहते थे तो मैं उनके पास चला गया मुझे कभी बड़ी वेक्ति से मिलने से कभी संकोची नहीं होता था ऐसे फिर चला गया में बाहर रहा है यह बस रही है कि भीतर मन में था तो मैं रामक्रिष्ण में चला स्वामी आत्मस्थान अंजी हुआ करते थे अभी उनका करीब हंडेड एर उमर में अभी स्वरगवास हुआ तो मैं सीम बना तो मेरे घर उनको फिल बुलाया मैंने प्रदानमंत्री बना तो उनके हां चला जाता था अभी कलकत्य में अस्पताल में तो दो तिन बार हो आया से उसमें मुझे घंटों तक बैठने के लिए मोका देते थे तो यह सारे नए नए अनुभव होने लगे हमालाई की दुनिया में चल पड़ा है बहुत कुछ भटका बहुत कुछ घुमाद निया देखी और यह सब कि 18-20 साल-22 साल के उमर में ही करता रहा मैं लेकिन कुछ हैं लके मन में सवाल खुद पैदा करता था जब आप खुद दूंबता राता था ऐशे सबटकता भटकता में क्या हैं और जाते हैं अभी यह आप is बातς होस्ख्कारक नोहस्ति का बनता है पियोगिन अभी कठिन लग रहा ऑग क्यूंbase जो सोचा नहीं वो बन गया वो तो हमेशा होता है मेरे साथ भी मैं भी आपको अगर एक किस्टा सुनाऊंगा तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है मैं क्या बनने वाला था मैं एक मार्शल आट का टीचर बनना चाहता था कहां मैं फिल्मों में आ गया और फिल्मों में आते आते ही वो बनने है मैं आप लिए का हमारे प्रदानमंतरी जी को मैं ये जानना चाहता हूँ गुस्सा आता है और मतलब क्योंकर देखे सब को गुस्सा आता है I'm sure आपको भी गुस्सा आता है अगर आता भी है तो उस गुसे में आप क्या करते हो गुसा निकालने के लिए किस पे निकालते हो और कैसे निकालते हो मेरे लिए ये कभी कोई कहेगा कि मुझे गुसा नहीं आता है तो बहुत लोग को सर्प्राइज होता है आपको गुसा नहीं आता है? मैं बताता हूँ इसलिए यह कहना कि राजी नाराजी गुस्सा मनुष्य के स्वभाव के हिस्से हैं जिन्दगी उसके बिना हो नहीं हर प्रकार की चीजे हरके अंदर होती हैं लेकिन जो मेरा 18-22 साल की जिन्दगी का जो एक बड़ा तपका था वहां जो मेरी ट्रेनिंग हुई इसी बाते थी जिन्दोगों सिर्ता था कि आप आपके जीवन स्वभाव में इस्वन ने सब दिया है अब आपको टाय करना है कि जो अच्छी चीज है उसको बल देते हुए कैसे बढ़ना तो फिर यह चीजे हैं जो नेगेटिविटी लाती है वो रूपती है मैं कह सकता हूं कि मैं इतने लंबे समय तक मुख्य मत दिरहा इतने समय तक प्रधान मत दिरहां लेकिन चपरासी से लेकर के प्रिंसिबर सेकरिटरी तक मुझे कभी गुस्सा व्यक्त करने का अफसर नहीं आया है कभी नहीं आया लेकि मैं आपको बता हूं बाहर जो आपकी छवी है वो एक बहुत ही स्ट्रिक्ट अड्मिस्ट्रेटर क स्ट्रिक्ण से नम पर रहते हैं श्橋 मैं स्ट्रिक हो डिसिप्लीज लेकिन मैं किसी को चाहिकर के अपमानित करके कामनील करता तो सकता था कभी कोई चीज है कि मैं खुद हेल्पिंग हैंड के लुप में खड़ा हो जाता हूं मैं नीजिए कोई कोई ड्राप लेकर साया तो तो अध rę क्या आ को ल trao害 बहुता है आपन लिए मेला करें तो कैसा रहेगा आपको क्या लगता है यह करें तो कैसा होगा तो क्या होता एकूर है मेरिदस मिट पहली पेफ़ी इनवेस्ट हो जाती लेकिन वह समझ ा मतलस को कि Water कि रिभार जो आता है तो मुझे मेरा संवाई नहीं जाता है वешеना करें कर करक्या दा डट गो Linux कर से मैं लेकर आता है तो तुमसर को ऑक्ता निम अपना या जाता हो तो मेरे प्रेसर हैं स्ट्रसे वे नीचे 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 डिवाइड होते चलें आपको घुण इतना गुस्सा नहीं आता अंदर तो होता होगा में व्यक्त तो करने से अपने आपको भॉत रूक लीते हो नहीं जैंडंग बन एक मिटिंग में अपने घुसा कर दिया घुसा कर दिया तो मिटिंग का एजेंडा वगरे सब छूट जाता है हरें के मन पर वो दो तीन मिनिट की समय रहता है वो ही चाया रहता है वो बहुत नुक्षान करता है जैसे मुझे गुच्सा आता है तो मैं आपको बता हूँ गुच्सा एक निकालना बहुत अच्छी बात है मैं चोटा मुझे बड़ी बात मैं आपसे बहुत चोटा हूँ और मैं कहूंगा कि आप गुच्से को जो है अंदर ना रखे उसे निकाले जैसे मैं निकालता हूँ क्या करता हूँ एक बॉक्सिंग बैक घर पे रखा हुआ है जितना हो सकता है सुबह साड़े चार-पांच बजे मार लेता हूँ और अपना गुसा निकाल लेता हूँ और फिर ठक हार के बस या कभी समंदर किनारे चला जाता हूँ और जोर से चीकता हूँ कोई भी नहीं होता है ने इसके लिए कड़क्त ररेगा है और मेरा मन करता है कि ऐसा क्यों हुआ, कभी होता है मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, कभी होता है मैंने ऐसा क्यों किया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए और कभी इगो भीच में आता है तो मैं व्यक्त भी नहीं करता हूँ, आम सुरी मेरे से गल्टी हो गई, मनुष्य है, तो मैं क किया किया क्यों किया खुदी और उसमें जश्टिभाय करने की कोशिश नहीं करता था फिर उसको मैं फाड़ करके फाइच देता था पड़ता भी नहीं था दुबारा फिर भी मेरा मन सान्दी होता था पूरी कथा दुबारा लिखता था तीन पेच चार पेच पाट पेच उस मैं उस सारी घटना क्रम को दाल के पूरे पेपर पर फिर से एक बार जीवन्त कर देता था इससे क्या होता था कि वो चीजे मेरी जो प्रक्रिया के दर्म्यान जो पहले मुझे सच लगता तक मैं सच हो दो तीन बाल लिखते के पार रुजे लगता है नहीं यह गलत था यह मैं आइडेंटिफाय कर लेता हूं तो मतलब यह आपका तरीका है अब वो नहीं रहा इतना समय नहीं है यानि मैंने अपने आपको ट्रेंड उस प्रकार से किया था इतना बड़ा आपका घर है जैसे मैं अपने घर पे अपनी मां के साथ रहता हूं आपका मन करता है सर आपकी मां आपके भाई आपके सारे जितने भी दरिश्तियार हैं आप के साथ घर पे रहें पहला है कि अगर मैं पी.एम बनकर के घर से निकला होता तो ुख भाविकरेंज से मेरा मन रहता है कि बीप सब वही रहे है, मैं जिंदीगी की बहुत छोटी आईओ मैं सब को छोड़ चुका हूँ, बहुत छोटी है भी मैं छोड़ दिया, छोड़ दिया उसके करण वो जिन्द की ऐसी थी जो टोटली डिटेच्ट बन गई है, और इसलिए जिसको कहें लगाओ, मोह, माया, क्योंकि मेरी वो जो जिन्दगी में जो घर छोड़ करके निकल गया था, वो जो ट्रेनिंग हुई, वो उस प्रका के हुई, और उसके कारण एक अवस्ता के बाद छोड़ना है तो मुश्किल जाता है, उस समय जब छोड़ा तब तकलिफ होई होगी, लेकि अब जिन्दगी वो बढ़ गई, लेकिन फिर भी कभी मा को बुला लिया था, मैंने कुछ दिनों के साथ बिताए था, मैंने, पर फिर भी जैसे मेरी मा मुझे कहता है, तुम मेरे पिसे क्यों समय खराब करते हो, और मैं यहां क्या करूगी तुम्हारे साथ रहे के, मैं अपना चली जाते जतने दिन मा यहां रही, मैं अपनी फिरियूल में ही लगा रहता था, तो एकाथ बार साथ में खाना खा लेता था, फिर भी यह भी पेन होता था, कि मैं रात को बारा बजाता हूं तो मा को दूख हो रहा है, कि क्या कर रहा है मुझे अभी भी याद है, मैं आपसे जब पहली बार मिला था तो मैं गुजरात में आपसे पहली बार मिला था जब आप वहां सी-यम थे तो उस वक्त एक या दो मतलब मैंने आपको एक दो चुटकुले सुनाए थे और आपने भी मुझे एक चुटकुला सुनाय था तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपका हुमर अप प्रधान मंतरी बनने के बाद इंटैक्ट है मैंने जैसे आपको बता आपकी चवी बहुत स्ट्रिक्ट है मतलब मैंने आपके जो साथ में जो काम करते है कई लोगों से ऐसे बात चीत करते हैं वो बात जब यार बड़ा काम करवाते हैं तो वो जो एक बहुत स्ट्रिक्ट अड्मिस्ट्रेटर एक स्ट्रिक्ट हेड्बास्टर ऐसा लगता है मुझला हाथ में छड़ी होगी उतके तो अभी भी आपका हुमर एक बात है यह जो चबी बनाएगे वह सही नहीं है और कोई यह कहता है कि मैं काम करवाता हूं शायद व को यह कहें कहां काम बहुत करना पड़ता है उस पर सचाई है लेकिन मैं किसी को दबाव नहीं करता हूं लेकिन वह जब खुद मुझ को देखते हैं पहले जह से आफिस से आम तोर पे प्रदान मंत्री छे साथ पे निकल जाते थे दो पर मैं भी एक दो घंटे वो ऑफिस मे नहीं रहते थे मैं सुब्य से जाता हूं देर रात तक बैठता हूं तो वह भी देखते हैं कि भाई ये खुद मेहनत करते हैं तो उनको लगता है कि ये कोई हम से मद्दूरी नहीं करवाते हैं खुद बैठते हैं कोई काम है तो मैं रात को 11 बजे फोन करूंगा अगर उसक क्या हुआ तुमको लगता है अभी भी काम कर रहा है तो एक प्रकार से एक टीम का स्पीरीड बन जाता है एक वर्ग कल्चर आप डेवलप करते हैं मेरे आसपास में बर ग्रचर डेवलप होता है और वो मैं खुद काम करता रहता हूं उसके कारण होता है कि स्ट्रीक ने डिसिप्लीन थोपने से नहीं आती है क्योंकि मैं जिन्दगी मैंने हुमन डिसोर्स डेवलप्मेंट में ही अपनी जिन्दगी खापाई है आप लोगों को अचा जूट बोलके नगे इंप्रेश भी नहीं कर सकते हो लंबेर से तक वो सब देखते हैं आपको क या बात ऐसी करते हो करते हैं तो आप जैसे हैं वैसे रहो और उनसे काम करिए हां मैं काम के समय काम में रहता हूं इसलिए धरूदर की बातें समय खराब नहीं करता हूं मैं दूसरा मानी जिए मैं मीटिंग कर रहा हूं और कोई मोबाइल फोन अपना समय बिगाड़ रहा है तो मैं फिर उनकी दरब जहाँ अच्छा बताई अभी मैं जो विचार कह रहा था क्या हुआ तो उनको अध्यान नहीं था तो उनको लगता है था मोबाइल फोन में मैं चुटर देख रहा है तो तब से मेरी मिटिंग में समय लोग समचिए कि मुबाइल फोन नहीं जाना चाहिए मैं किसी से भी मिलता हूं कोई भी वेक्ते आएगा मेरा कभी बीच में फोन नहीं आता है तो यह मैंने डिसिप्लिन खुद के जिवन में लाया तो सामने वाले को लगता है किया रही है टोटली मेरे लिए डेडिकेटर था इन्होंने कोई उप्योग नहीं किया इन चीजों का प्रभाव प्यादा होता है जहां तो हुमर का सवार है मेरे परिवार में हमेशा एक अलपना थी कभी पिताजी राजी नाराजी हुए हो कभी छोटी मटी हो त पर अब क्या हो गया है जी हर चीज के अलग अर्थ निकाले जाते हैं आधा दुरवाग के उठा करके उचाल दिया जाता है तो अब डर लगता है कि कहीं कहीं जाकर के इरादा वो नहीं होता है हसी मजा कहावत सब होना चाहिए लेकिन अब दूर प्योग हो जाता है तो डर आज ये सोशल मीडिया के वज़े से लोग कोई भी शब्द कोई बी उल्टा सीधा करवा कि तो आप ज़र अपना हीूमर को बचा के रखते हूं लेकिन आपने दोस्तों के साथ आपके जो दोस्तों के साथ आपके जो हाँ वो तो आज ही चलता है जी मेरी केविडेट बिटिक का भी बिग होता है तो मेरे जो जूनियर अफसर है वैसे वो बेचारे संकोच करते हैं कोई उनके लिए पीम जो एक वारा बना हुआ हूए दुनिया में वो तो बड़ा अलग है मैंने वारा रखा नहीं है मैं दोस्ता ना करता हूं तो मैं उनको चुटकुले सुनाता रहत हूं कभी आंदो संध denis pale स्तुव और रहे गारे अफ्सें आपके कोई दोस्त है बहुत दोस्त है बहुत अच्छे दोस्त हैं हम भी उनका चांट व्यक्त कभी चाह und कि आप अच्छे दोस्त हैं हम लोग साल में एक-दू बार साथ खाना भी हाते हैं आट अच हैं बंग 60 व बड़े दोस्तान अंदाज में गप्पे मार रहे थे तो हम बाहर निकलते तो मेडिया वालों ने पूछा कहे रहे आप लोग इस तो इस तो बहुते दोस्ते वाले हो एक गुलाव निपी से तुमारी दोस्ती कैसे है तो फिर गुलाव निपीन अच्छा जवाब दिया है है हम तोनों खड़े थे देखो भाहर जो आप लोग सोचते हो ऐसा नहीं है शायद एक फैमिली के रुप में हम लोग जीतने जुड़े हुए हैं सभी दल के लोग को शायद भाहर कल्पना निकर सकते है आपको हरानी होगी और बसे मैं यह बोलूँगा तो चुना में मेरा नुक्षान भी हो सकता है लेकिन यह मंता दिदिये है साल में आज भी मुझे एक दो कुरते खुद सलेक करने जाती है अच्छा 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 अच्छाँ भी बंगला देश्चिप दान मंतरी हैं सेक अच्छना जी तो मेरा दौरा हुआ तो तो ऐसे बंगाली मिठाईयों की चर्चा चली तो आज भी वह साल में तीन-चार बार कोई-कोई बंगाली नहीं मिठाई होगी तो स्पेशली धाका से मुझे बेढ़ देती है अच्छा वह से स्पेशली बड़ा आग्रा करके तो बमतादीदी को पता चला तो वह भी साल में एक-दो बार मेरे लिए कुछनों कोई-कोई-कोई बेंगाले मिठाई जुरूर भी देती है मुझे जी मैं आप से एक बात जानना चाहूंगा मैंने यह सुना है जब मैं पिछले साल मैंने यह सुना था कि जब आप गुझराट से गुझराट के से मसे आप निकल कि आप प्राइम मिनिस्टर जब बने थे तो आपकी जो जमा पूंजी थी आपके बैंक में करीब एक्किस लाख रुपे थे और वो एक्किस लाख आपने अपने स्टाफ की बच्चियों के नाम पे एफडी या उनको भांट दिये थे तो आज मैं जाना चाहूंगा आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं आज आपका बैंक बैलेंस कितना है एक तो यह आदिये दूरी बात है अच्छा आदिये दूरी इसलिए है कि जब मैं गुजरात से स्केम के रुपे निकला हूं वैसे मैं मेरा कोई बैक अंकाउट नहीं था स्केम बनने के बाद मेले बना तो मेरा तंखाना शुरू हो गया आपकी बैंक अकाउन नहीं उसके पहले नहीं था अच्छा एक बच्पन में निकाला था तो वो भी एक बड़ी नंभी का था है मेरी स्कूल में मेरे गाउं में एक देना बैंक का प्रांच खुला तो स्कूल के अंदर देना बैंक के लोग आये थ पैसा जबाओगा है हुआ हमने भी बैंक एक आउंट उसमें खुलवा दिया अब हमारे ही नो कुछ आया ही नहीं अच सकता आने वाला को था ही नहीं तो क्या आयगा हम तो कभी पैसा जबान ही कराया है आप चोड़के चले गए हम बैंक में हमारा एकाउंट बना रहा तो उनको हर साल वो केरी फ़रवर्ड करना पड़ता हुद लिखा पटी करने पड़ती थी तो वो मुझे ढूंगते रहते थे कि बैंक बन करना इसको बुलाई कास से तो साथ 30-32 साल तक बना रहा और उनको कही पता चला बाद में कि मैं पोलिटिक्स में हूं तो बैंक वाले मेरे पास आए तो नहीं जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया तब बैंक अकूल गया मैंने तो कभी वो देखा नहीं है मेरा स्टाफ देखता था जब मैं निकला वहां से तो मैंने अफसरों को बुलाया नहीं मैं यह ले जाके क्या करूंगा गाए और मुझे तो कोई प्योग है नहीं तो मैं यह दे देना चाहता हूं तो उन्होंने कहा अच भाई ऐसा मत कुज़ें कि मैं करूंगा क्या इसलिए जागा तो खैर अफसर लोग मेरी इजयत करते थे ज्यादा बाहस ने कि चले गए शाम को एक सिंगियर अफसर को लेकर गया है मिलने के लिए फिर उन्हें तीन तीन लोग थे यह समझाएं कि बुले मुझे खमो दीजी ठीक है आपको जरूरत नहीं पड़े लेगे आपके पर इतने कौट केशी चल रहे हैं गुजरात में वकील भी इतने महंगे होंगे हैं अपको कभी कोई पैशो की ज़रूरत पड़ेगी अब पद पर तो कब रहो कितना रहोगी आप और बाद में मैं बहुत कोई नहीं देगा आपको तो हमारी प्रात्ता है कि वेसा मत कीजिए तो मना आगा क्या कर बोले ठीक आपकी इच्छा है तो कुछ हिस्सा दीजी तो उ उसमें से मैंने फिर 21 लाख रुपिया दिया अच्छा उसमें से हाँ मेरे अपने जेव से दिये और मैंने कहा कि यह जो हमारा सेक्रेटरियट है उसमें जो ड्राइवर है क्यों ने है उनकी खास करें के बच्चिया उनको यह स्विछादिशा के लिए खाच करना तभी वो साथ बनाये हुआ इस गुजात सरकार ने और उस मेंसे वो मतद कर भी रहे हैं फिर वहां मुझे एक सरकार के तरफ से अब एमेले को एक प्लॉट मिलता है पैसो से मिलता है लेकिन कम पैसों मिला तो मैंने पार्टी को कहा भी लेलो आप आपको दे दे रहा चाहिए तो मुझे कुछ यह नहीं तो मेरी वो प्रक्ट्रिया चल रही ती फिर पता चला कि वो मामला तो कहीं सुप्रिम गॉड में लटका पड़ा है शायद वो जमीन किसी को दे नहीं सकते इस प्रकार का कुछ भाई मुझे पुरा विया मालूम नहीं क्योंकि मैं इस ती जो में रूची नहीं लेता लेकि मैं नहीं मांन था कि मतलब आपने प्लॉट दे दिया आपने पैसे दे दिया तो आप क्योंकि मैं आपको अगर आप इजाद दे तो मैं एक छोटा चुटकुला सुनाना चाहता हूं जी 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 एक गुजरादी आदमी था बज़र्ग आदमी था वो मर रहा था तो वो कहता जी बजादी था कि मेरे गुजराती ज़र इतनी थीक मेरा हूँ तो पर बेलो बेटा बेटा कि डड़ी हो यहां चू चू जाँ मेरी बीवी का है मैं भी यहां हू अप तीनों यहाँ हैं तो सारे कि सारे इज ही आगए हूं जल्ущे तो मेरे दुकान पर क्यों इन्वाभ यह यहार नहीं कि क्योंकि मैंने देखा है गुजराती मेरे बहुत सारे गुजराती दोस्ते गुजराती जो होते हैं वो अपने पैसों को बहुत सही संभाल के रखते हैं वो अपने पैसों से दूर नहीं रहते हैं वह आपको एक चुटकुला सुजा दू जो ठीक है यह बहुत तो उसने जेकर स्टेशन आया तो उसने खीड की में आवाड लगा कि बहार किसी को पूछा कि कौन सा स्टेशन आया तो उसने का चारा आना दोगे तो जवाब दूगा तो पर जवाब की ज़रूर नहीं अम्दाबद होगा बिल्कुल तु यह बिल्कुल बात सही है और एक बता बताता हूं एक किसी के आलोचना करने लिए नहीं है लेकिन कोई भी आर्थ निकाल सकता है और यह सत्य घट्ना में से बना हुआ चुटकुला है बहुत साल पहले वैसे मेरी जिन्गी ऐसी थी यह हापस्लीव का कुर्टा और पैजामा जूते और थेला यही सही मैं रेल्वे में भटकता रहता था और डाड़ी रहती थी तो मैं पूने स्टेशन पर उत्रा और कोई मेरे पर ज्यादा सामान तो था नहीं मेरा एक वो जो आरसेस दफ्तर में जाना था तो मैं पैदली जाना था तो एक और रिक्षावाला धीरे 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 साथ चलता था थे फिर करीब 100-200 मिटर गया होगा और उसने मेरा ध्यान गया मां कि ही ऐसे किसे चला रहा हो श्लोली मेरी स्पीड जे मेरा था भई आपकी आपकी पोटरीशाइब खरावे क्या प्रॉब्लम है आपका तो उसने का सब आप नहीं मेठो गिया है मैं का क्यों मैं तुम तादल जा रहा हूं तो बले आप समाजवादी हैं मैं का नहीं मतम दावादी हूं तो बले आप समाजवादी लोग बले हमेरे पुने के समाजवादी जो लोग है वो स्टेशन में पब्लिक के साम में और रिक्षाम नहीं बैठते हैं दूर जाके गुप चुप बैठ जाते हैं क्यासा क्यों लोगों के इंप्रेशन रहे के वो महनत करते हैं साथगी वाले हैं तो बले मुझे भी लगए लगए हैं तो औरो के तरह आपकी थोड़े देर के बाद बैठ जाओगे तो बले इटने मैं चल रहा था तो जब उसने मुझे पर आप समाजवादी हैं मेरा तु और जिन कहें कि आपके तीन विशिज हैं तो वो आपके तीन विशिज क्या होंगे देखे आलाव दिन जराग मुझे मिल जाए और सच्मिन में उसके पर ताकत होगी तो मैं उसे कहूंगा कि तुम जितने भी यह समाज सास्त्री है या जो एजुकेशनलिस्ट हो उनके दिम जराओ दिन चिराग वाली कथा सुनाना बन करें कि ऐसा कोई अलाओ दिन होता है वारो इशाय इच्छाय पूरी करता है मैंना का उसको महनत करना शिखाओ मैं कभी एकस्पेक्ट नी कर था आप यह जवाब दो यह लगा आपको यह तीन विशिज आप सोचोगे क्या है तीन दिन विशिज नहीं है यह नहीं है कि अधीन तो सभी को रिटायर होना होता है आपको भी रिटायर होना पड़ेगा तो आपने कभी पोस्ट रिटायर्मेंट प्लैन सोचा है कि आपने जब यह सब कुछ खतम हो जाएगा मतलब आप पॉलिटिक से सन्यास ले लेंगे तो आपके आगे जाके आपने क्या करने है एक बड़ा इंटरेसिन चीज बताता हूं हम लोगों की एक मिटिंग थी इनर सरकल की अटक जी थे अडवान जी थे राजमादाश इंद्या जी थी शेकंदर बहुत साथ थे प्रमोध माजन भी थे और उसमें सब से छोड़ी आउगा मह रहता था तो बाती चली थे कुसमस ऐसे इक अभीटिंग शिरू हाना बागी था ज़े गप चल पड़े कि भी रेटार्मेंट के बाद क्या करेंगे तो सबने कुछों की अपना बताया प्रमोध माजन इसको अख्तित्व की विषयस्था थे उनका जीवन बड़ा भीट्ता उसे भार था अने प्रकार की एक्ट्वीटिटी से अपने आपको जोड़े रखे थे थे मुझे पूछा मैं पूछा नहीं आता है यह तब चारे चीजों में शोचा ही नहीं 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 जब जब जो जिम् विचाने अवे फुचाना पड़ेगा मुझे आपको एंगेज रखने क्लिए कूछ आ पड़ेगा अर इसलिए मा कभी यह नहीं मेरे मन में विचाहर यह और नहीं मैं सोचता हूं और मुझे पक्का लगगता है चादि का अंका झुछ जीवन का पल-पल किसी नहीं में का प जब CM से यहाँ जब PM बने थे तो मैं यह जाना जाओंगा कि सबसे वैल्यूबल चीज आप क्या लेके आये थे यहाँ इस घर के अंदर इस घर के अंदर सबसे वैल्यूबल चीज आपकी क्या रही थी? अगर मैं वैसे यह पूरी बात्चित आपने पहले मुझे कान भी मैं तो कोई राजनेती की चरदा करना नहीं चाहिए लेकिन कुछ मात्रा में मैं कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री बनते समय हैं शायद और प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला ह देश में इतने प्रधानमंत्री हो गए इतने प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है वो यह है कि मैं लंबे अर्षे तक मुखमंत्री रहके आया ओर में गुजरात का लो के सभी चिफ मिनिस्ट्र होने के नाते आपको बारीकियों से जूरना पड़ता है, बारीकियों से काम करना पड़ता है, आपको इश्यू आपके सामने सीधे आते हैं, सॉल्यूशन आपको सीधा करना पड़ता है, ये तजूर्बा शायद मेरे पहले के किसी प्रधान मुझर को इतना सदफाग्य नहीं मिला, देव गोड़ा साफ मुख्यवंति रहे थे लेकिन बहुत अल्ग पकाल के लिए मैं बहुत नंबा रहा हूं मैं समयता हूं कि इसने मुझे देश की सेवा करने के लिए बहुत बड़ी संबर दिया बहुत बड़ी ताकत दिया यह मैं अपना एक मान सत्वा हूं कि वहां से में लेकर जाया, यह जो देश के काम आ रहा है, आप जैसे मैं जानता हूं, जैसे मैं आपके एक स्टाफ मेंबर से भी बात कर रहा था, आप तीन या चार साड़े तीन गंटे ही सोते हैं, तो साथ गंटे तो सोना एक आमोमन एक शरीर को चाहिए चाहिए, आप साड़े तीन गंटे ही सोते हो, यह बात आपके सही है, मेरे जो जितने मेरे साथी है, मेरे जानने वाले लोग है, यह हमारे जो अब सरकार में आया हों, तो दॉक्टर भी रहते हैं, उन सब का मेरे से यह की आगरा रहता है, मेरी नेन में क्यों आज अब अधे करते हैं, आप करते हैं, यह तुद नव अच्छे दोत है, तू तारी करके बुलाते हैं, तू तव झाल why में आज पता नहीं है, यह था नशा है काम का तुम कर्ते रहोगे लिकिन तुम अपना नुक्षान कर रह बंदे हैं, और जब ही मिलते हैं, कि तो मेरी बात मान्ते हैं तो को निन्द निन्द गुटाइ गड़ाई को लड़ाई? अब पता निनिन्भ एड़ा एक बाड़ी साब चारी गड़ा हो गगा है. अजुछ आपको निन्द आटी और साद तीन चारीमिंटे के लिए? मेरा कुछ नहीं, आँख खुलती है, फिक्षन अब सेकंड मेरा पैल जमीन पे होता है, बहुत जाता हूँ, उड़ता मेरे बिस्तर पे उड़ता हूँ इसा नहीं, बिस्तर से भी बाहर होता हूँ, अब ये हो सता है वो मेरी जो 18-22 साल के कालखंड में, जिस जिन्दगी को मै जी रहा था, उस में से शाहिद डवलक हुआ है, अब वो मेरा, मेरे, मेरे शरीर का वहिसा बन गया है, लेकिन मैं, जिस आपने का रिटार्र होने के बाद क्या करोगे, तो पहला काम, मैं निंद कैसे बढ़ा हूँ, इस पर सोचूंगा, कहां बढ़ोगी है, आज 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 आपके सारा काविद पढ़े हैं, तो आपको कभी, मैं यह जाना चाहूंगा, वैसे कई लोग जाना चाहेंगे कि नरिंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है, तो वो क्या लेते हैं, आप हैरान होंगे, मैं भावती, फिर वही कहूंगा, मैं ऐसी कठीन जीनी की जी करके मैं समय होंगेा होंगा है, तो डोक्टर क्या होता है, ये महमी ज easily deficli है और शौसिक्ट्र क्या होता है, वो सब, आप अरुवेधा की बहुत इशवास को से लेक जेबीगे, यह जाना बाचता हैं, जो पहाणा चड़ते हैं, तो पैर्त अदर करते हैं, कितनी आदी हो लेकिन का उन्चाई अपर जाते हैं अब जो अक्यला इंसान हो अब जो अक्या एइन्सान मोग अज़ करेगा था है आप झाले को तो इस निए वी जो तो इंदि पर ए निए भाले को तो अब मेरा क्या करता था नहीं पर्जाए इसा इसे उसको एसे बाद देताथ था पूरा और बी तोड़ करके पैड से लगा जेता था। इसको मैं करू करता था। तो प्रेसर आता था। एसा पूरे बोड़ी को मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका रखता था। तो ऐसी चीजे में एवोल करता था। अपने जिये। मैं बहुत साल पहले कैलाश यात्रा पर गया था। पैडल टोटल यात्रा करीब था। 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 पैडल गया। कुछ और भी लोग थे। बड़े धनी लोग भी महां कभी यात्रा में आते थे। अब बहुत बड़े महंगे वो चंब्री बचाने के लिए सब लेकर के आये हुए थे। तो मैं उसी को लगाता था। अब ये लोग आज में छथे दिन मूह नहीं दो सकते थे। कि अनकी चंब्री जहर करके निकल लिए लगाता हूँ तो बड़े परिशान नहते थे। मुझे कुछ नहीं होता थे। बड़े मैं तेट अनार हैता था। तो मुझे पूसरें लोग आप क्या करते ह। मुझे कुछ नहीं लगाता हूँ तो रात को हम जब पहाड चड़कर के रातनी मुकाम होता थे। मेर पासा जागते हैं हर को एक बंद कैस्टों पर से ले जाता थे। जु काम होता थे तो नहीं गरम पानी पूरा समय पीता ह। वाड़ फास्टिंग करता ह। अच्छिवए पानी एक दू दू दीनने च्वषण फर्टाइध गरम पानी करना ह। तीसरा इस रस्व का थे चाल होता है उसको थोड़ा गरम करके तोड़ा गरम करे रात को दो तीन बुन नाल ज़न बहुत होती है लेकिन यह मेरा इक लिम्हें कर लेता है तो ऐसा ही जीने की आदाता है मैं कुछ चीजे करता हूं वो मैं चाहूंगा पूछना चाहूंगा अपसे मैं एक मैंने चीज फॉलो की है जिसको कहते हैं कि आद 17-11-05 इंट 20 यनि 7 बजे मैं breakfast कर लेता हूं बारा बजे मैं अपने lunch खा लेता हूं यानि जब भी एक घसा खाता हूं उसे 40 बार चबाना है तो यह मैंने अपने शास्त्रों में पढ़ा है कई लोगों से बात किये तो आप इससे सहमत है बिलकुर शहमतों और ये बिलकुर सही रास्ता आपने चुना हुआ है हमारे देश में मुलादत यही है यह वेस्टरन जो बड़ आया उसने फिर दिरे दिरे इसमें यह बड़ाव किया कि लोग वन्ना हमारा किसान आज भी गाउ में सुर्यास्त के पहले सुर्यास्त के पहले खाना खालेता है और दिन में भी आपने देखा होगा किसान सुबे एक प्रकार थे वो किसको आप नास्ता कहते हैं लेकिन अक्चुली उसका वो नंच जैसा ही होता है तो काफी मातरा में बड़े-बड़े रोटी गियोल और सब्जी या चत्मी कुछ लेकर के थेच तलाज देन में थोड़ा सा लेकर के उसकी पत्नी सर पर रख कर जाते हैं वो पुरा भोजन नहीं होता है थोड़ा होता है या आज भी हमारे देश में परमपर है आपका एक बहुत बड़िया है मतलब डारी बारी एक दम सही लखिया हुआ और मतलब कभी कभी मैं देखता हूँ आप हाफ स्लीव कुर्टा पैनते हैं ज्यादा करके हाफ स्लीव कुर्टा पैरते हैं तो यह जो फैशन यह जो है यह जो आपकी जो शेविंग और यह सब क्या यह जैसे दूसरी सभी मेरे इन कपनों की दुनिया को लेकर बनाई गई है। दरचल क्या है। मैं छोटी बैग मेरी जिन्गी थी और मैं ट्रावलिंगी करता लेता था। जो आपने बता है जो लें और तो मैं देखता था कि एक तो मैं कपने खुद धोता था। जो की दूड़ जराएं तब तक मैं कपने खुद वया ह। मैं तो पिर मैं किसी सोचा कि ये लंबी भाहें रखता हूँ तो मुझे इतना जादा दोना पड़ता है। दूसरा मेरे बैग में ओ जगा जादा लेता है तो मैं तो मैं जगा जादा लेता है। अच्छा वो जगा जादा लेता है इसलिए आपने उसको मैंने काड़ दिया था ओके आगो बादो पैशन पर गया जी इबास हही है कि मैं डंग से रहना यह मेरी प्रकूरती थी शाद एक कारण यह भी था कि गरीबी के कारण कभी-कभी इन्फियारिटिव होती थी लोगों के बीच पे तो उसको ऊवरकम करने के लिए शाद साइकोलोजी पड़ी होगी बच्पन में ऐसा मुझे रखता है तो मैं क्या करता था अब हमारे घर में वो प्रेस करने के लिए क में टा नहीं तो मैं यह इंद्धन का जो लोटा रहता है उसमें कोईला भर देता था गर्म कोईला और उस घूकर नविए अट्लन कर अट रहताता था और भी जूतित नहीं तो मेरा ममा एक दिना तो यह जो कर गया तो अन्हें मेरे लिए जूति았는데 आ स्या अर्देसरों के मिलते होंगे, वो लिया आए, तो थोड़े दिन में तो गंदे होना शुरू होगे, तो मैं क्या करता था, क्लास्रूम में, सब बच्ची चले जाते थे, मैं रुका रहता था, और टीचर जो ब्लैकबड पर लिखता है, तो बाद में जो छोटा चॉक्स्टिक पर लगा जेता था, और हर दिन सूबे चॉक्स्टिक जूतों पर लगा जेता था, और डेली, ये, मैंने कई बार आपसे मिला हूँ, आप घड़ी जो है, वो अभी तो आपने सही पेनी है, लेकिन घड़ी आप ज्यादा करके ऐसे पहनते हो, गड़ी मैं सही पहनता हूँ, मुझे मिटिंगों में बैठता है पड़ता है ना, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उसी को पता चले, कि मैं ऐसे गड़ी देख रहा हूँ, उसको इंसल्ट फिर दोता है, तो मैं उसके सम्मान के लिए, हमेशा रहता हूँ, एसे चोरी शुपे से गड़ी देख लिता हूँ, आप कोई बैठ रहा है बात करा है और गड़ी देखते हैं, तो मतलब कि आप इसको इसको इसारा करो भी बहुत हो गया जाओ, तो आप ऐसे रखते हो, हाँ, तो ये मेरे मन में ऐसा है कि एक इसे का एक प्रकार के, हीडन भी में है, मैं बहुत मानुटली आप, लेकिन आप म मैंने देखा है कि आप काफी आक्टिव रहते हैं, लेकिन जो आपको लोग प्रशन पूछते हैं या लोग आपसे बात करते हैं, तो आप खुद देखते हो, ट्विटर या इंस्टरग्राम या सारी चीज़े आप देखते हो, सर्व, मैं जुरूर देखता हूँ, और एक पर गुसा निकालती है, ट्विटर पे, तो उसके एकारण आपके परिवारिक जीवन में बड़ी शांती रहती होगी, उसका पूरा गुसा मेरे पर निकल जाता होगा, इसलिए आपको बड़ा आराब रहते सुकुन वेलता होगा, तो आपके लिए इस प्रकार से काब आया उन से में मिला था, बहुत पहले, और कारण क्या था, यह बड़ा इंटरेस्ट नहीं है, गुजरात में एक बहुत बड़ा आकाल पड़ा था, तो हम लोग कुछ नो कोई सामाजी काम करते थे, उसमें हम लोगों को यह बटर मिलके केंदर चलाते थे, छास पिने के लिए ग बठाई के बहुत बड़े बापारी थे, नाम तो मैं भूल गया, बून को लाए थे, और उने डोनेशन भी दिया था, और हमने ऐसे चाज के इंदर चालू किये थे, बटर मिलके, बहुत बड़ी मातला में, जैसे पानी की परव रहती है, बेजी चाज की परव रहती थे, और हर गरीब व्यक्तिव हो, तो उस समय मैं उस सेवा के काम में लगा था, और उस समय उनके नानाई हो हाँ थे, तो उस समय मेरी उनसे मुलागात हुई थे, काफी बाते हुई थे उनसे के थाथ, तो बरावत प्रकार से उनसे परिच्छ रहा है, तो आप मतलब खुद भी पढ़ते हो और लोगो को जवाबते हो बिल्कॉल मैं पढ़ता भी हो और मजा लेता हूँ आपको वैसे मैं जब आप अपने उपर कोई मीम्स बने हुए देखते हो, जो सोशल मीडिया पर मीम आते हैं, तो वो मीम देखके आपको हसी आती है, तो आपने कहा गुसा तो आता can give nation unity, equality, safety, prosperity, तो ये एक है, इसमें लिखा हुआ है, चटनी के बिना डोकला है बेकार, अपकी बार मोधी सरकार, ये देखिए हमारे, मेरे ही सारे fraternity के लोग आय थे आपसे मिले तो सब के जहरे बहां लगा दिया है, ये आपने देखा है, ये मेरे नहीं देखा हुए, ये ये रोई चेटी जो है, ये एक्षिन डिरेक्टर है, मीट नरिंदर मोधी जी और अगले दिन आपको इतना अथर पढ़ा सीदा मोटर साकल लिया, अपने निकल पड़े, तो ये मीम देखके आपको कैसा लगता है, मैं एंजोई करता हूँ, मैं उसमें मोधी को कम देखता ह तो मुझे विस क्रेटिविटी के एक परती है, और मेरा गोर भी विरोध होगा, ये बड़ा मज़ा था, क्या बड़े सटिक तरीके से कहा हूँ, मतलब बहुत अच्छे क्रेटिविटी उनकी है, मतलब क्या सोचते हैं ये लोग, और यू जटके में सोचते हैं, ये लोग आपको बताओं, आप और मैं बात कर रहे हैं जबारा हमारी विरोग परती है, ये सबसे बड़ा बेनेफिट मुझे ये है, कि मुझे कामन मेन की जो सैंस है, उसकी जो क्रेटिविटी है, उसका अनलीसिस है, ये समझने में बड़ा बना क्या होता है, ये बनी बनाई लोगो होता है, फिनिश नहीं होता लेकिन उसमें आपको सच्चा ही हाथ लग जाती है, मैं तो ये वेट कर रहा हूँ, जब ये आएगा तो इसके ओपर भी बड़े बीम्स बनेंगे, तो आप तो खरते हैं, मैं मुझे मेरे लिए पहली बार होगा, ये मतलब, कुछ लोग होते है इंटेंशन से आपको चुभेशले करते हैं, जानबुच करके, उस समय आपने आपको संतुलित रखने से उसके सारे इरादे फेल हो जाते हैं, और वो उसको उसकी नेंद राम कर देते हैं, अगर आप उसको रियक करते हैं, रिस्पॉंड करते हैं, उसको मजा आ जाता है, लेकिन देखा है छोड़ दिया तो उसकी नेंद गड़ा तो मैंने इतनी महनत की इतना मोधी जी के माल नौचले वाली चीज की इतना मोधी कोई नहीं नहीं तो वो परिशार हो जाता है तो फिर वो अपने हम बंद भी कर देदा है थोड़े देर बाद यह भी बात सही है बस अपसे बात करके मुझे बहुत बहुत मज़ा आता है आपसे मैं दो थीन बार पहले भी मिल चुका हूं और आज मुझे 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 मुझा मिला है आपसे वारतहलाब करने का आपसे बातषीत करने का बहुत अच्छा लगता है as a human being and not as a prime minister as a human being you're a lovely person you're a person जिसने जिन्दगी में सब कुछ देखा है, जिला है, पाया है और खोया भी है और सैक्रिफाइस आपकी जिन्दगी के यह मेरा अनालिस जो मैं आप से भी बात करके यह मेरा अनालिस जिन्दगी के आपने बहुत सैक्रिफाइसे भी किये है मुझे यह मुखा मिला है आपसे बात्चीत करने का क्या आप मन्तली आपकी जो सैलरी में से कुछ आप अपनी माता जी को भेचते हैं कि माता जी खुद मुझे देती है आज भी आज भी जब भी मिले जाओंगा तो साबारुपया वो पक्का मेरे हाथ में देती है आज भी आज और वहम से कभी अप्रेक्शा ने कर ले ले उनको जरूद पर नहीं है दूसरा साइद मैं कैसा मुख्यमंत्री नहीं रहा हूँ और कि अपने अपने आप परिवार पुरा देश को अपना परिवार बना लिया है इसे में लगा रहता हूं यही काम करता रहता हूं अधिजी मैं यह जानना चाहूंगा कि आपको कि मुए बच्छन में ऐसा कौह साइब था झाम आप घयलते थे हैं मैं बच्छन मैं गाता था पर दोड़े की संकी शाखायएं इस बड़े अच्छे विज्जनी के लोग अ बड़े वेग्याहि ग्यानल को ए जिसमें टीम प्रिट आए और जिसमें जैसे एक एक खेल होता ह यह सब सरकल में बैटते हैं फिर जो हमारा लीडर होता है वो पूछता है आपके राइट साइट पर जो बैठा है उसकी एक क्वालिटी बता हुआ अब है तो खेल लेकिन आपको उसके कान कॉंशेंस लेजाता है कि हाप दूसरे के गुणों को देखना चाहिए अब खेलते ख रिद्पन में संग की शाखाओं में खेलों के द्वारा तीम स्पिरिट क्या होती है रिस्पॉंसिबिलिटी शैर करना क्या होता है यह खेल है संग मैं बढ़्पडिया खेल है बेख परंपरांकत खेल है को संगवानों ने धून तून्दे ऐसा मैं ने कह रहा हूं यह तो एक प्रकार से आपके व्यक्तित्व को अलग से डेवलप पड़ते हैं, जो इंडिविजल खेल होता है, वो आपको एक अलग प्रकार कर डेवलपमेंट करता है, वो गलत करता है, समय नहीं कह रहा हूं, तो एक अलग प्रकार करता है, तेम के अंदर खेलने से अलग प्रका कि इंडिविजल कितना ही हम बढ़े चल जाए लेकिन गुरूप पाले खेल जुरूर खेलना चाहिए यह मेरा मत रहता है कि अपने कभी गुलिरंडा खेला बिलकुल खेलता था गुलिरंडा था हमारे हां गाव में घलते दें लेकिन ज्यादा तर मैं तैरने के लिए चला जा तो ताव में पानी था खेल घु था तालाब में चले जाते थे तो समय नहीं खेलो पानी था जाए था-ट। मे बहुत गंतोंत तक पॉर में अपने घुरे मैं अभी याद है आपका मैंने एक United Nation में पहली जो speech देखी थी आपकी, I think 2014 में दीती है मैं प्रदान मंत्री बना और सितंबर में गया था सब्टेंबर में गए थे तो आपने जब आपने इतने सारे स्पीच दिये हैं हिनुस्ता में तो वो आपका पहला स्पीच था जो वर्ल वाइड पूरी दुनिया तो वह यू नवस क्या मेरे प्रदान मंत्री निरंद मोदी जी नवस थे उस दिन मेरा प्रोब्लेम और कांफरेंस था है अच्छा उल्टा था और हुआ क्या कि मैंन मन में सोचा था कि मेरा फ्रेमवर्क रहे का बोलने का जब जहाज मेहां से जा रहा था हमारे अप्सवरों में जे ब्रिफिंग भी किया था जब मैं अमेरिका पहुंचा तो हमारी तो मेरा नेचर है मैं होटल से उतरता हूं तो पहले मिटिंग कर लेता हूं तो प्रिफिंग के लिए सब बैठे थे तो तो सुस्मा जेने पुरुचा अग्रेशा आप आपका भास्ना वगरे कर लेंगे क्या है तो वो अड़ गई उन्होंने बड़ा अगर नहीं को बोले स अशने चलता है अचा अपसा लोग बोल नहीं पाते है मुझे किसे नमीजे कहां भी नहीं था अग्ष्टं पर भासन नहीं करना चेह बोले है लिखी स्पीश होना चेह है अग है महा तो नह कुछी को लिख लिख लिए कि अहा है नह मैंने लिफा है तो हभ जगा वशे करता अगर काफी दिने हमारी आधालन्दा तक बहर शोती रही लेकिन उना ने बिलको पकड़ कर दो नहीं ता इसमें आपके नहीं चलेजी आपको मानना पड़ेगा तो मुझे अपको अप्या करेंगी थी मैंने का मैं अपना बताते तहो मुझे क्या बोलना है तो मैंने वही प तो यहां भी मैं आपको देखा नहीं है। मुझे बहुत दिक्कत होती है। मेरे थौट प्रसोश इतना तेज जलता है। तो मेरे वो पहला भाषण जो है। वो पढ़कर के मैं किया आप हूँ। यहां भी मैं अच्छिनी पढ़ रहा हूं। आपने देखा होगे मेरी हाथ में कागज है। तो यह अच्छा सबसे पहले मुझे नेपाल करदाम नेतरी बनेगभाए। तो हाँ भी मैं एक्स्टेंप बोल दिया था। और वो भाषण आज भी मशूर है। आज भी मशूर है। नेपाल में पहला भाषण था। तो मेरे लिए फिर वो इस प्रकार की जो मीटिंगे होती है। उसमें बहुत आवश्यक हो गया। बात में मुझे भी ध्यान मैं कभी यह देश का मसला होता है को इदद और शब्द न चला जाए। तो फिर खार मैंने बुझे वो से डिसिप्लिन को फॉलो करना चाहिए। लेकि मेरे पहले भाषण का मेरा अरूपव यह है। तो कि यह अच्छा। फिल्में देखते हैं। अब ही नहीं देखता हूँ। लास्ट फिल्म कॉनसी देखते है। और मेरे गाव में एक थीटर था। और मेरा एक दोस्त था। दसरत करके। उसके पिताजी थीटर के बाद शिंग चना बेचते थे। और हम गाव वाले उनको लक्षमर भाई थीटर वाला बोलते थे। वो बेचते थे तो चना से। उनसे अमारा परीचे था। तो हम वहां जाके बैठते थे। और अगर थीटर में दर्शक कम है और जगा बची है। तो फिर वह थीटर के बार ही बैठते थे थे। तो मालिक को कह देते थे जरह इन बच्चों को बढ़ा लोना। तो फिर वह मुफवत में हमको थेटर में जाने का मुखा मिल जाता था। वह लक्षन बेजयों सिंग्चना बेचते थे उनके करई। तो मैं और हमारा दोस्त है दसरत। तो हम दोनों जाके बैठके मूवी देखते थे। तो बच्पन में मूवी देखने का यही एक हमारा तरीका था। बाद में जिंगी ऐसी बन गई है। तो में मुका नहीं मिलता। लेकिन शाइद एक अभिताब बच्चन जी आय थे जब मैं C.M. था। उनका बड़ा आग्रह था एक पाफिल्म शाय था। एक पार अनुपम जी खेर आय थे। उन्होंने टरीजम को लेकर एक फिल्म बनाई के थे। था। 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 तो वह उनके साथ देखने चला गया था। तो ऐसा कुछ हुआ है। यहां के बिल्कुल नहीं करता। था। विखने लिखने एक विजदना है और आपके यह कुछ भी बनाई था। अपे फिल्म बनाई थी। मैंने वह थूद देखने पाई हैं लेकिन वह नोगों को बहुत कहा। था। और बन सकती हैं वो कमर्शल हिसाब से मैंने पूरे बनाये थे बलके गाने वाने वगेरा ये माँ पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था मैं सोशल मैसेजिंग था वो अच्छा था तो लेकिन खेर में वो तो मैंने रील लाइफ में किया थे तो सबसे पहले आपने स्वच्छता के उपर बात की टॉइलेट्स के उपर बात की तो आपको डर नहीं लगा कि आप पहली बार प्राइम मिनेस्टर बन रहे हैं और सबसे पहला फॉर्स फ्यू मुद्दाज ये इसी पर रखा हुआ है सुच्छता पे रखा हुआ है, सुच्छता आपके लिए बहुत माइने रखती है, मैं मेरे जीवन में मैंने गांधी जी वगरे जो पड़ा है, और कुल मिला के मैं देखता हूँ, कि हमारे देश में बीमारी, गरीबीन, सब की चीजों के साथ हिल्थ बड़ा सबसे बड़ा तो पर कर से जीए, परस्णल आइजिइन में तो हमारी हाँ सास्ट्रों के करण, समस्कारों के गरण गर में आओ तो पैर धो करके आओ भाद धो मंदिर में जाते हो तो नहां करके जाओ सब बहुत सिखाए जाता है और भारत जैसा देश दुनिया में अगर इतना बड़ा दुनिया को देने के लिए टूलिजम डेवलपने हो रहा है एक कारण है गंदगी वैसे भी किसी भी समाज के लिए सोभा नहीं देता है तो मेरे मन में एक बड़ी चीड है मैंने सब्सक्राइब एक जनांदुलन बना देना चाहिए और देश को घरव होना चाहिए हम दोगों को घरव होना चाहिए हमारे देशवासे ने इस आप्ना बना लिया और यह 9 करोन टॉलेट बन जाना दो जाना दोजार चावदा के पहले थर्टी एट परसंट रूरल सै मुझे खुशी है कि देशने किया है मैं तो कौन होता हूं करने बाला जी देशने चिछ को उठा ली आप अज प्राइम मिनिस्टर आप कभी चिल एकदम अराम करते हैं मतलब कुछ अराम से बैठके यू बैठें गार्डन में सोच रहे हैं अजय कुछ निए चिलाउट के लिए मेरी एक आदत है मुझे कर नहीं पाता हूं लेकिन बड़ा वह रहा है एक तो मिझे सुबह पांच बेजे चाई पीने की आदत है बिना शक्कर चिनी में लेटा है आधत नहीं लेता हूं दूसरा मुझे शाम को छह बजे दीन में किसी के साथ कटसी के लिए थोड़ा ले लिए दो गूर्ट अलग बादा चाहे की आदत है तो शाम को शे मुझे चाहे की आदत है ऐसा लगता है मेरी बॉडी रिक्वाइर कर रही है लिकिन वह मुझे तब म यह मुझे बहुत पसंदा था और वो जबा कॉंसी ही यहां भी मैं कर लेता हूं और मेरे आफिस के उसमें भी कर लेता हूं लेकिन जो साउब लोग का आफिस है वहां संबव नहीं है वहां तो इसनम से बंद कमरा है लेकिन यह मेरी पसर की काम है दूसरा एक चीज मेंने में इभाली मैं चार पाज दिन कहीं चटाता था ता और पाथ दिन के लिए मेरे को चुझा चाले पाइरमेंट ज़ी थी ती थी पानी अगएरगनों साथ ले ले लाए ता ता और बहुते खेर भाला करें जेक्या है और मैं पहले रिसेर्च करके रखता था, कहीं जंगलों में, कोई जहां इंसान नहों, लेकिन पीने के लिए शुद्ध पानी अवेलेबल हो, ऐसी जगा ढूंगता था, और वहां जाके मैं रहता था, कभी पैड के नीचे, क्या कोई भी खंड हर कोई मिल गया तो उसमें पढ किताब भी नहीं, कुछ नहीं, और पांच दिन मैं ऐसे ही अक्यला रहता था, प्रकृदी को देखना, एक प्रकारदे मेरा वो कारकम का नाम था, मैं मुझ से मिलने जाता हूं, मैं मुझ से मिलने जाता हूं, यासा ही मेरा, वो मेरी जिनगी में गहत बड़ी ताकत देने व आप ते कहां, एस पीजी बगर ऐसा कबर हो गया है, जिन यह बालग हो जाती है, लेकिन बहुत सालों तक मने एक टिया है, और मैं उससे बहुत ताकत बदा था, और जो विचार आये आने देता था, किसी विचार को टिकनाये तो टिकनाये, कुछ लिखता भी नहीं था, ऐस दोनों के आप और मेरे में यह भी है कि हम दोनों के कोई गॉड़फादर नहीं थे, हम अपनी जिंदगी अपने टर्म्स और कंडिशन्स पर बनाई है, तो यह रहा है बस। जब में चाय बिलता था, बहुत कुछ सिखने को मिला भी ज़े, बहुत कुछ सिखने को मिलता था हर एक के स्वभाव को समझता था, बिनाकारण जो चाय पीने वाला है गुसा करता था, डार देता था, तो इन चीजों को सिखने में बहुत कामाया, लेकि एक चीज मैंने बहुत मजयतार है बरी जिंगी कि, मैं जब लोगों से हिंदी में बात करता हूँ, तो बहुत सर्प है, तेरा मुरार जी, वो दोस्ताना है तो बहुत बढ़ी आउके थे, तेरा मुरार जी इतने साल तक यहां रहा लेकिन उसको हिंदी बोलना नहीं आता है, ऐसा मुझो, तो उसका कारण यह था, कि मैं स्याय बेता था, तो मेरे गाउं में यह जो ट्रेने तो बहुत कम आती बार जीत का था, लेकिन जो मालगाड़ी होती है, जो मालढ़ूती है वो ज्ञदा आते थे और मुम्बए में, जो भैसों क्या तबेले रहते हैं, उसके जो दूद बेचने वाले लोग हैं, वो क्या करता है, दूद ब भैस देती हैं, तब तक मूंबए में रखते हैं, बा और भासो को ले जाते थे एक वेक्ति आएगा तो तीन-चार दिन रहना पड़ता था हम उनको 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 चाय चाहिए हम चाय देते थे उनसे बाते करते हैं मैं हिंदी सिख गया अच्छा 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 फिर वो क्या करते थे अपना राज मुजिक की को चीज लियाते तो शाम को वो चोपाई आपना भाजन करते रहते थे तो मुझे उसकी कानने नौरत के कल्चर से परिचाय आया तो एक प्रकार से चाहिने मुझे लेंग्वे सिखा दी तो आप ये सौंग की बात आई आप कभी कोई हिंदी गाना गुन गुनाते हो अकेले में गुन तो नह अगिसे उड़ने वाले घुड़े ऐसे जो गीत भूत पुराने तो बहुत अच्छे लगते थे आज के कोई काने हो नहीं हो ना आज तो पता ही नहीं मुझे आप से बात करके मदा तो शलिए लोगों के लिए काम आएंगा कुछ बात नहीं नहीं लेकिन मुझे अच्छा ही लगा कि चुनावी आपा धापी तू-तू-मेमे के बीच यह भी एक पल होता है तो जो आप पूरते हैं कैसे रिलेक्स होते हो यह भी तरीका है रिलेक्स होने का नरेंदर मोदी का वोट शो तो आपने देख लिया अब आज के मतदान की बात करते हैं आज आधे से जादा लोगसबा चुनाव समाफ्त हो गया है आज के मतदान के बाद भारत के सत्रा राजियों और पांच के इंदर शासित प्रदेशों में लोगसबा चुनाव अब समपन हो चुके है आज तीसरे चरण में 117 लोगसबा सीटों पर 62.3 प्रतिशत वोट डालेगा